इस वीडियो में हमें इसे इंटीग्रेट करना है, तो ऑलरेडी मैंने I equals to करके इसे लिख दिया है। तो जब हम इसे इंटीग्रेट करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या चेक करना चाहिए, जो ये डिनोमिनेटर है इसको डिफ्रेंशिएट करके देखो। इसको डिफ्रेंशिएट करके आता है टू एक्स प्लस टू। यहाँ से अगर हम टू कॉमन लेते हैं तो एक्स प्लस वन आता है, यानी कुछ भी करके ये ऊपर वाला नहीं मिल रहा है हमें। तो पहले हम ये चेक करके देख लेते हैं, और जब ऐसा नहीं होता है तो उसके बाद जो ऐसे क्वेश्चंस को करने का नॉर्मल प्रोसेस है वो अब हम फॉलो करेंगे। तो कैसे करते हैं, पिछले क्वेश्चंस में आपने देखा होगा कि हम लिखते हैं numerator equals to a times denominator का डिफरेंशिएशन प्लस बी। न्यूमरेटर, ये ध्यान रखना, ठीक है ना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। न्यूमरेटर यहाँ पर ये न्यूमरेटर है, यानी ये हो जाएगा x plus two a times, अब डिनोमिनेटर का डिफ्रेंशिएट करना है, इसका मतलब ये रूट नहीं लेना है हमें, रूट के अंदर जो ये है इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो ये हो जाएगा two x plus two plus b. ये इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको हम इक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं, क्योंकि बाद में ये जो ऊपर x प्लस टू लिखा है इसकी जगह पे हमें यही लिखना है। ऑफ कोर्स पहले हम a एंड b की वैल्यू फाइंड करेंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे x plus two equals to, multiply करेंगे, ये है two a x plus two a plus b. अब यहाँ x का कोफिशिएंट टू ए है, यहाँ x का कोफिशिएंट वन है, तो हम कंपेयर करेंगे, हम लिखेंगे कि two a equals to one, इससे हमें मिल जाएगा a equals to one divided by two, ठीक है। और जो ये कांस्टेंट पार्ट है ये इस कांस्टेंट पार्ट के इक्वल है, यही तो होता है कंपेयर करना। तो b हो जाएगा टू माइनस टू ए, यानी टू माइनस टू ए क्या है, टू ए तो वन ही है, तो ये हो गया है वन। तो हमें a मिल चुका है, हमें b मिल चुका है, यहाँ तक सब सही है। तो अब इसके बाद हम क्या लिखेंगे, वापस I I equals to integration, अब जो ऊपर x प्लस टू है इसकी जगह पे हमें ये रखना है, जो मैंने कहा था ना equation number one, this is very important. A क्या है, half two x plus two plus और b है one upon square root x square plus two x plus three d x. अब हम यहाँ पर इसे सेपरेट करेंगे तो ये हो जाएगा half integration two x plus two upon X square plus two x plus three d x, और ये हो जाएगा one upon square root x square plus two x plus three d x. समझ गए? अब यहाँ पर ये जो दोनों ही फंक्शंस हैं, दोनों को ही हम जब इंटीग्रेट करेंगे तो इसके लिए हमें थोड़ा आगे लंबा प्रोसेस और चलाना है। तो इसके लिए हम अब क्या करेंगे कि ये हम ले लेते हैं I one और ये ले लेते हैं आई टू। ठीक है, ध्यान रखना I one अंदर वाला है, हाफ हमने अलग लिखा हुआ है। तो जो I one है वो क्या है, integration two x plus two x square plus two x plus three. ठीक है, ओके। अब हमने इसे इंटीग्रेट करना है पहले, और ये बड़ा आसान है। ये जो अंदर लिखा हुआ है अगर आप इसे डिफ्रेंशिएट करो तो ऊपर वाला मिल जाता है, और ऑफ कोर्स मिलेगा, यही सोच के तो हमने यहाँ पर ये सब लिखा है, ये सारा जो शुरू में लिखा था तो वो तो मिलना ही है। तो यहाँ पे हम पुट करेंगे x square plus two x plus three. अब देखो यहाँ पे टी पुट करके भी काम चल जाएगा, लेकिन टी स्क्वायर पुट करके थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि फिर स्क्वायर रूट का चक्कर नहीं रहेगा इंटीग्रेट करते समय। तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस टू, है ना, इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ तो ये टू एक्स प्लस टू हो गया, डी एक्स लग गया, और ये हो गया टू टी डी टी। ठीक है, तो यानी अब जो ये न्यूमरेटर में two x plus two into d x लिखा है, इसकी जगह पे मैं टू टी डी टी लिख सकता हूँ। तो I one हो जाएगा इंटीग्रेशन, ये तो टू टी डी टी हो गया, और डिनोमिनेटर में क्या है, ये स्क्वायर रूट के अंदर अगर टी स्क्वायर लिखोगे तो ये टी हो जाएगा, तो बेसिकली ये टी है, टी से टी कटा, ये हुआ टू इंटीग्रेशन डी टी, और ये होगा of course two t plus c one. और टी क्या है, देखो ये टी स्क्वायर है तो टी क्या है, इसका स्क्वायर रूट, यानी root x square plus two x plus three plus c one. ये I one हमें मिल चुका है। अब आई टू सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आई टू क्या है, integration one upon square root x square plus two x plus three d x.
ओके, अब इसे इंटीग्रेट करना है। तो देखो जब हम यहाँ पर ये इंटीग्रेट करते हैं तो हमें इसे परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना होता है जिससे कि ये एक प्रॉपर फॉर्म आ जाए। तो यहाँ पर प्रॉपर फॉर्म आ जाएगा मतलब क्या है कि आप जानते हैं ये इस, इसमें हमारे पास जो इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज में सिक्स डिफरेंट फॉर्म्स हैं, उनमें से किसी एक फॉर्म में हमें कन्वर्ट करना होता है और उसके बाद हम फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं और इसके लिए हमें इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना होता है। तो यहाँ पर हम इसे परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करते हैं, हम लेंगे x, ये जो साइन है यहाँ पे लिखते हैं और जो भी यहाँ पर नंबर है उसका हाफ कर देते हैं। तो टू है तो ये वन हो जाएगा, स्क्वायर लगाएंगे और जो भी हमने यहाँ पे लिखा उसका स्क्वायर माइनस कर देते हैं। ये बहुत बार हम अप्लाई कर चुके हैं तो मुझे मेरे ख्याल से अभी तक आपको याद हो ही गया होगा ये प्रोसेस। और यहाँ पर हो गया x प्लस वन का स्क्वायर, ये माइनस वन प्लस थ्री, ये होता है प्लस टू। अगर आप इसको और यहाँ पे लिखना चाहें इस तरह से लिख सकते हैं कि जो टू है वो रूट टू का स्क्वायर है। तो इस तरह से जो आई टू है वो आ जाएगा इंटीग्रेशन, अब देखो हाँ, one upon under root x plus one square plus root two square d x. यहाँ पर हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो देखो यहाँ पर आप चाहो तो x प्लस वन को टी पुट कर सकते हो और नहीं भी पुट करोगे तो भी काम चल जाएगा। जो फॉर्मूले में यह है ये x square plus a square आप सीधे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा log x plus square root x square plus a square, यानी सीधे फॉर्मूला है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आप ये सोचोगे कि सर आपने यहाँ पे टी क्यों नहीं लगाया, पिछले बहुत सारे क्वेश्चंस में ऑलरेडी मैं समझा चुका हूँ, मैं आपको फिर बता देता हूँ कि यहाँ पे x का कोएफिशिएंट वन है तो इसलिए पुट करने की ज़रूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है। आप पुट करो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप यहाँ पर x प्लस वन को t पुट कर भी देते तो dx is equal to d t आ जाता और फिर ये टी स्क्वायर प्लस ये आ जाता और यहाँ पे t plus square root t square plus a square आता और इवेंचुअली आना यही था उसने, तो यहाँ पर इसीलिए आवश्यकता नहीं है। ओके, दोनों ही तरह से आप कर सकते हैं। हाँ, अगर यहाँ पर टू थ्री फोर कुछ और होता फिर तो हमें टी ज़रूर पुट करना होता है। और ये हो जाएगा स्क्वायर रूट। अब देखो ये जो सारा है x प्लस वन का whole square plus root two का स्क्वायर, ये क्या था, ये यही तो था, तो वापस इसको लिख देते हैं x square plus two x plus three C two. Okay, और तो देयरफॉर जो आई है वापस इस पे आ जाते हैं, तो आई था हमारा half I one plus I two, Half I one plus I two. Half I one क्या है, I one ये है two root x square plus two x plus three. I two है log x plus one plus square root x square plus two x plus three, और जो ये सारा सी वन सी टू सब कुछ है इसकी जगह पे केवल एक सी लिख देंगे हम, और ये फाइनल आंसर हमारा आ जाएगा, इससे कट जाएगा तो ये है square root x square plus two x plus three plus log x plus one square root x square plus two x plus three plus c, और ये हमारा आंसर आ चुका है। ओके, तो I hope ये सोल्यूशन आपको अच्छे से समझ आया होगा। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें।